आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UP SCHOLARSHIP के ऑनलाइन फॉर्म दो हज़ार बाईस तेईस में कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोग भी B A, B S C, B com के रिन्यूअल स्टूडेंट हैं और आप लोग भी अपना स्कॉलरशिप के फॉर्म को फिल करना चाहते हैं खुद से, तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि UP SCHOLARSHIP के रिन्यूअल फॉर्म ऑनलाइन खुद से घर बैठे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए, UP SCHOLARSHIP के फॉर्म को फिल करते वक्त आपको किन बातों का ध्यान रखना है, इसके बारे में आज की इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी लेके आए। सो अगर आप लोग भी ये वीडियो को कम्प्लीटली देख लेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग भी UP SCHOLARSHIP के रिन्यूअल फॉर्म दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत खुद से अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। UP SCHOLARSHIP दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत renewal B A, B S C, B com के सेकंड ईयर एवं फाइनल ईयर के फॉर्म को खुद से फिल करने से पहले आपको कुछ बातों का यहाँ पर ध्यान में रखना है। जैसा कि इम्पोर्टेंट डेट हो गया, फॉर्म को फिल करते वक्त आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे बता दें कि रिन्यूअल फॉर्म स्टार्ट हो गए थे पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस से। इसकी जो लास्ट डेट है वो दोस्तों यहाँ पर सात नवंबर दो हज़ार बाईस रखी गई है। साथ में आप लोग अपने फॉर्म को फिल करने के बाद कॉलेज में जाके सबमिट करेंगे, उसकी जो लास्ट डेट है वो दोस्तों यहाँ पर दस नवंबर दो हज़ार बाईस रखी गई है। फॉर्म को फिल करने में किसी भी प्रकार की कोई भी मिस्टेक हो जाती है तो करेक्शन डेट आपको मिलेगी, उसकी डेट यहाँ पर है बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस। करेक्शन कब आएंगे, कैसे करेंगे, इस पे हम आपको आगे वीडियो ज़रूर लेके आएंगे। तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिएगा। बात करेंगे कि रिन्यूअल फॉर्म को फिल करते वक्त आपके पास क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, जो भी आप लोग रिन्यूअल कर रहे हैं। और रिन्यूअल कैंडिडेट वो होते हैं जिन्होंने इससे पहले स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई किया था मगर उनका जो कोर्स है वो सेम ही रहा हो, तभी आप लोग रिन्यूअल अप्लाई कर सकते हैं। रिन्यूअल का मतलब ये है कि आपने फॉर्म को फिल करने के बाद कॉलेज में सबमिट किया हो, कॉलेज से वेरीफाई हो गया हो, तभी आप लोग अपना रिन्यूअल फॉर्म को फिल कर सकते हैं। हालांकि काफ़ी स्टूडेंट ऐसे भी हैं कि जिन्होंने अपने फॉर्म को फिल किया, इनकम्प्लीट कर दिया या फिर कंप्लीट कर दिया, कॉलेज में सबमिट नहीं कर पाए, वो स्टूडेंट यहाँ पे रिन्यूअल नहीं कर सकते हैं। वो स्टूडेंट यहाँ पे फ्रेश फॉर्म को फिल करेंगे। फ्रेश फॉर्म को कैसे फिल करते हैं इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आपको उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ में दोस्तों आपकी जो लास्ट क्वालिफिकेशन की मार्कशीट होनी चाहिए, जैसा कि आपने जो इस बार कंप्लीट किया है, जैसा कि B A, B S C, B com, काफ़ी स्टूडेंट हैं यहाँ पे और काफ़ी यूनिवर्सिटी ऐसी जिनके अभी रिजल्ट जारी नहीं किए हैं, तो आपके जब भी रिजल्ट जारी हो जाए तब आप लोग अपने फॉर्म को फिल कीजिएगा। अभी लास्ट डेट यहाँ पर सात नवंबर दो हज़ार बाईस रखी गई है। साथ में आपके पास जाति प्रमाण पत्र, इनकम सर्टिफिकेट, बैंक की पासबुक, आपने जो भी इस बार नई फीस की रिसेप्ट, आपने जो भी अभी फीस जमा की उसकी फीस की रिसेप्ट आपके पास होनी चाहिए। साथ में एनुअल नॉन रिफंडेबल अमाउंट आपको मालूम होना चाहिए, क्योंकि फॉर्म को फिल करते वक्त आपको ये अमाउंट को फिल करना अनिवार्य है। साथ में दोस्तों आपको इनरोलमेंट नंबर मिला होगा। अगर आप लोग सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं तो दोस्तों आपको यहाँ पे फर्स्ट ईयर में इनरोलमेंट नंबर देखने को मिल गया होगा। वो इनरोलमेंट नंबर फिल करते वक्त आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो फाइनली ये थे कुछ डॉक्यूमेंट रिन्यूअल फॉर्म को फिल करने के लिए। फाइनली हम चलते हैं यूपी स्कॉलरशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे। इस वेबसाइट के माध्यम से आप लोग अपने रिन्यूअल फॉर्म को फिल कर पाएंगे। यूपी स्कॉलरशिप का रिन्यूअल फॉर्म को फिल करने से पहले आपको यहाँ पर सबसे पहले नंबर पे स्टूडेंट का फॉर्म का स्टेटस को जरूर चेक करना है, ताकि ये पता चल सके कि जिसका हम फॉर्म को फिल कर रहे हैं उसकी स्कॉलरशिप आई है या नहीं आई है, या फिर किस वजह से उसका फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। इन बातों का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो फाइनली आपको अपना स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पर स्टेटस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको अपना सेशन सेलेक्ट करना है दो हज़ार इक्कीस बाईस। सिलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको दो हज़ार इक्कीस बाईस का रजिस्ट्रेशन नंबर को फिलअप करना है। यहाँ पे जन्म तिथि और यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सर्च पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने जो स्कॉलरशिप का स्टेटस है वो यहाँ पर ओपन हो गया है। सेशन देखिएगा कि दो हज़ार इक्कीस बाईस का सेशन यहाँ पर दिया है। आज की डेट देखिएगा वीडियो शूट करने की यहाँ पर शो हो रही है। साथ में हमारे कॉलेज का नाम, रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पे जाति, नाम वगैरह यहाँ पर देखने को मिलेंगे। कोर्स देखिएगा कि bachelor of art first year, bachelor of art का मतलब होता है बी ए फर्स्ट ईयर। आप लोग नीचे आएंगे, रजिस्ट्रेशन हमारा कंप्लीट हो गया था चौदह दस दो हज़ार इक्कीस को, फाइनल कंप्लीट हो गया था पच्चीस दस दो हज़ार इक्कीस को और इंस्टीट्यूट ने फॉरवर्ड कर दिया था तीन दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को और बैंक की तरफ से वेरीफाई हो गया और डिस्ट्रिक्ट की तरफ से भी हमारा स्कॉलरशिप का फॉर्म वेरीफाई हो गया था चौदह तीन दो हज़ार बाईस को। साथ में हमारी जो स्कॉलरशिप है वो यहाँ पर आ चुकी है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दो भागों में स्कॉलरशिप रिसीव हुई है, जैसा कि इक्कीस सौ देख सकते हैं और पाँच हज़ार यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। तो फाइनली आप लोग अपना स्टेटस कुछ इस तरह से ही चेक कीजिएगा। आपका जो भी फाइनल स्टेटस होगा वो यहाँ पर शो हो जाएगा। अगर आपका रिजेक्ट होगा फॉर्म वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आप लोगों का रिजेक्ट हो गया तब भी आप लोग अपने फॉर्म को रिन्यूअल कीजिएगा, क्योंकि रिजेक्ट का रीजन अगर आपका कुछ और है, जैसा कि कोई मिस्टेक है, जैसा कि जाति आपने गलत फिल कर दी, आय प्रमाण पत्र आपने गलत फिल कर दिया या फिर बैंक अकाउंट गलत फिल कर दिया, तो आप लोग इनका करेक्शन करके आप लोग अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आप लोग अपने स्टेटस को ज़रूर चेक कीजिएगा। स्टेटस चेक करने के बाद आपको उसी वेबसाइट पे बैक आ जाना है। स्कॉलरशिप फॉर्म को फिल करने के लिए आपको स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको रिन्यूअल लॉगिन इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। रिन्यूअल में आपको यहाँ पर चार कैटेगरी देखने को मिलेंगी, इनके बारे में आपको जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले नंबर पे आपको देखने को मिलेगा प्री मैट्रिक। प्री मैट्रिक का मतलब होता है नाइन्थ और टेंथ के स्टूडेंट यहाँ पे अपना लॉगिन कीजिएगा। कैसे करते हैं इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी, उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन पे देखने को मिल जाएगा। साथ में दोस्तों यहाँ पे इंटरमीडिएट जो कि होते हैं यहाँ पे फर्स्ट ईयर इंटर यानी ग्यारहवीं बारहवीं के कैसे फॉर्म को फिल करते हैं रिन्यूअल, इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, वो वीडियो देखिएगा। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको post matric other than intermediate यहाँ पे आपको क्लिक करना है। Post matric other than intermediate में आते हैं U G P G technical diploma के ऑल स्टूडेंट। तो फाइनली हम आ चुके हैं यहाँ पे स्कॉलरशिप के फॉर्म को यहाँ पे लॉगिन करने के लिए। लॉगिन करने के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड मांग रहा है, लेकिन काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर ऐसे हैं जिन्होंने किसी भी साइबर कैफ़े पे कराया था, वो कैफ़े बंद हो गया या फिर उन्हें पासवर्ड नहीं मालूम है, भूल गए हैं। तो अभी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा फॉरगेट पासवर्ड का, आप लोग इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा और क्लिक करने के बाद आपको इन दोनों ऑप्शन को ऐसे ही रखना है और यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करना है दो हज़ार इक्कीस बाईस का। यहाँ पे आप अपनी जन्म तिथि टाइप कीजिएगा, अपने बोर्ड का नाम टाइप कीजिएगा कि कौन से बोर्ड से आपने हाई स्कूल पास आउट किया है, कौन सी सन में किया है, वो आप यहाँ पे अपनी सन को फिलअप कीजिएगा। हाई स्कूल का रोल नंबर क्या है ये आप यहाँ पे फिल कीजिएगा, कैप्चा यहाँ पे फिल कीजिएगा, पुनः प्राप्त पासवर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा, आपका नया पासवर्ड यहाँ पर रिसीव हो जाएगा। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट यहाँ पर ऐसे हैं जिनके पास उनका पुराना रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है, वो कॉलेज में जाके सबमिट कर दिया था। तो आप लोग अपना पुराना रजिस्ट्रेशन नंबर एवं पुराने पासवर्ड को कैसे फॉरगेट करते हैं, इस पे मैंने पूरी कंप्लीट अलग से वीडियो बना रखी, उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा। आप लोग वो वीडियो को कंप्लीटली ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोग भी अपने स्कॉलरशिप के फॉर्म को निकाल सकें, पुराने फॉर्म को और पुराना पासवर्ड निकाल सकें। तो फाइनली मेरे रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड मेरे पास सब कुछ है और अगर आप लोगों ने भी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड दोनों चीज़ें निकाल ली हैं तो आपको आ जाना स्टूडेंट वाले ऑप्शन पे रिन्यूअल में और यहाँ पे इंटरमीडिएट वाले ऑप्शन पे आना है post matric other than intermediate. तो आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद registration number, date of birth, captcha और यहाँ पे कैप्चा फिल करके सबमिट वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। लॉगिन करने के बाद हमारे सामने यहाँ पे रिन्यूअल कैंडिडेट का यहाँ पे लॉगिन ओपन हो चुका है। जैसे कि आप लोग देखिएगा सेशन दो हज़ार बाईस तेईस नवीनीकरण, ठीक है। इसके बाद हमने जैसा कि पहले बताया था कि जितनी स्टेप आप लोग कंप्लीट करते रहेंगे आपके सामने यहाँ पर ग्रीन होते रहेंगे। आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना होगा, नवीनीकरण के आवेदन पत्र को संशोधन करें, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो नवीनीकरण का आवेदन है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। सेशन दो हज़ार बाईस तेईस का यहाँ पर शो हो रहा है और यहाँ पे हमारी जो रजिस्ट्रेशन की डिटेल है ये यहाँ पर शो हो रही है। तो इसमें हमें यहाँ पे कुछ भी एडिट नहीं करना, ना ही हमें यहाँ पर फिलअप करना है। आपको यहाँ पे साक्षात वाले ऑप्शन पे यानी सेकंड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह की डिटेल ओपन होके आ जाएगी। आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आपको सारी डिटेल फिलअप की हुई है। बस आपको यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि आपका पाठ्यक्रम सेकंड है और ये कोर्स की अवधि तीन साल की है, तो इसमें भी आपको कुछ नहीं करना है। और यहाँ पे आपको वर्तमान के यानी फर्स्ट ईयर की फीस की रिसेप्ट की डेट देखने को मिलेगी, इसे भी आपको कुछ भी नहीं करना है। आपने इस बार एडमिशन कब लिया था वो डेट आपको यहाँ पर फिलअप करनी है। और आपको यहाँ पे विश्वविद्यालय बोर्ड की तरफ से आपको एक पंजी क्रमांक यानी इनरोलमेंट नंबर मिला होगा, वो नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है, कैप्चा फिल करना है, डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना। आपको एक मैसेज देखने को मिलेगा रिकॉर्ड सक्सेसफुल सबमिटेड, तो आप लोग समझ जाइएगा कि ये वाला हमने रिकॉर्ड सक्सेसफुल सबमिटेड कर दिया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको दूसरे ऑप्शन पे यानी तीसरे वाले शुल्क संबंधित वाले ऑप्शन पे आपको खुद से क्लिक करना पड़ेगा। जैसा कि हमने यहाँ पर क्लिक कर दिया तो हमारा यहाँ पे शुल्क संबंधित यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब ये फीस वही है एनुअल नॉन रिफंडेबल अमाउंट, तो यहाँ पे आपकी जो भी कॉलेज में एनुअल नॉन रिफंडेबल अमाउंट है वो आप लोग यहाँ पे फिलअप कीजिएगा, कॉलेज से चेक कराइएगा और बिल्कुल सही फीस है तो आप लोग इसे यहाँ पर कैप्चा फिल करके अपडेट ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे गत वर्ष का वितरण यहाँ पर आपको देना है, गत वर्ष वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आपका गत वर्ष की डिटेल यानी रिजल्ट आपका क्या रहा, आप पास हुए हैं या फिर प्रमोट विद मार्क्स के साथ हुए हैं या फिर आपका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है। तो यहाँ पे ये तीनों ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। आप लोग को यहाँ पे बता दें कि अभी आप लोग यूपी स्कॉलरशिप के रिन्यूअल B A B S C B com में ना करें जल्दबाजी, क्योंकि आप लोगों को बता दें काफ़ी यूनिवर्सिटी आपको जल्द ही रिजल्ट देने वाली है, तो आप लोग रिजल्ट का इंतजार कीजिएगा। रिजल्ट आने के बाद ही आप लोग अपने स्कॉलरशिप के फॉर्म को रिन्यूअल फिलअप कीजिएगा, इसका आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है।
तो अगर आपकी यूनिवर्सिटी ने रिजल्ट जारी कर दिया या फिर जारी करने वाली है तो आप लोग यहाँ पे वेट ज़रूर कीजिएगा। तो फाइनली आपका जो भी रिजल्ट का स्टेटस होगा आप लोग यहाँ पे अपने स्टेटस को शो कीजिएगा। यहाँ पे वार्षिक ये आपको ऐसे ही रखना है। आपका जो भी पूर्णांक प्राप्तांक है ये आपको यहाँ पर फिलअप करना है। और आपका अगर सेमेस्टर बेस है तो आप लोग सेमेस्टर सेलेक्ट कर सकते हैं। और आपका यहाँ पर सी जे पी या भी जो भी आपका रिजल्ट की कैटेगरी है वो आप लोग यहाँ पर फिलअप कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे प्राप्तांक आपको देखने को मिलेगा, पूर्णांक आपका जो भी पूर्णांक प्राप्तांक है वो आप लोग यहाँ पे फिलअप कीजिएगा। परसेंटेज ये ऑटोमेटिक कैलकुलेट कर लेगा। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको अपना गत वर्ष आपने जहाँ से पास किया उस कॉलेज का नाम आपको यहाँ पर फिलअप करना है, कैप्चा फिल करना है, डिक्लेरेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, अपडेट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारी जो डिटेल है वो यहाँ पर सक्सेसफुल कंप्लीट हो चुकी है और हमें यहाँ पर आ जाना है होम बटन पे। होम पे आने के बाद हमारा जो फॉर्म है वो यहाँ पे सक्सेसफुल कंप्लीटेड हो चुका है, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। आए जाते आपका पुराना ही ये एक्सेप्ट कर लेगा, आधार वेरिफिकेशन भी ये आपका पुराना एक्सेप्ट कर लेगा, डॉक्यूमेंट अपलोड यानी आपका फोटो भी ये पुराना एक्सेप्ट कर लेगा। बस आपको यहाँ पर जांचने हेतु आवेदन पत्र पे क्लिक करना पड़ेगा बस। तो फाइनली आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जांचने हेतु प्रिंट यहाँ पर ओपन हो चुका है। तो इसी तरह से आप लोग अपने प्रिंट को निकाल के अपने कॉलेज में जाके चेक कराइएगा। फॉर्म में किसी भी प्रकार की कोई भी गलती आप लोग यहाँ पे दोबारा फॉर्म को संशोधन यहाँ से कर सकते हैं। आवेदन पत्र को संशोधन करें, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, इससे संशोधन कर सकते हैं। बाकी आप लोग जो भी स्टेप को कंप्लीट करेंगे आपके सामने सारी ग्रीन टिक लग जाएंगे। फॉर्म में सारी चीज़ें सब कुछ सही है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे जांचने के उपरांत आवेदन पत्र को सबमिट करें। ये वाले ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फाइनल प्रिंट जो कि कॉलेज में सबमिट करना है वो आपको यहाँ पे तीन कार्य दिवस के बाद ही आपको ये प्रिंट देखने को मिलेगा, जो कि आप अपने कॉलेज में जाके सबमिट कर पाएंगे। फॉर्म को सबमिट करने के बाद प्रिंट आने के बाद फाइनल प्रिंट आने के बाद आपको ये डॉक्यूमेंट लगाने हैं जो कि मैंने यहाँ पर लिस्ट दे रखी है, और इन डॉक्यूमेंट के साथ आप लोग अपने कॉलेज में जाके सबमिट कीजिएगा। सबमिट करने सो फाइनली आज की इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी है कि कैसे आप लोग UP SCHOLARSHIP दो हज़ार बाईस तेईस के अंतर्गत रिन्यूअल फॉर्म को B A B S C B com के कर पाएंगे। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, दोस्तों शेयर कर दो, और अगर आपके मन में UP SCHOLARSHIP से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, हम मिलते हैं एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।